आइए जानते हैं आज के प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। उससे पहले एक नजर आज के हेडलाइंस पर। अयोध्या धाम स्टेशन, एयरपोर्ट और वंदे भारत अमृत भारत को हरी झंडी। रामनगरी को आज पीएम मोदी देने जा रहे हैं कई सौगातें। नीतीश कुमार और लालू यादव के बीच बढ़ती अविश्वास की खाई। बिहार में महागठबंधन सरकार के बचे हैं अब गिनती के दिन। राम मंदिर मुद्दे के सहारे फर्श से अर्श तक पहुँची बीजेपी। 2024 में चुनाव से पहले अयोध्या फैक्टर की सियासी अहमियत समझिए। कई जिलों में छाया घना कोहरा, हादसे में गई नौ की जान। इजरायली दूतावास ब्लास्ट केस में एफआईआर दर्ज, संदेह के घेरे में लंबा शख्स। नए साल से पहले सस्ता हुआ सोना चांदी, चेक करें आज का भाव। सलार हिंदी में पहुँचे 100 करोड़ के पार, न्यू ईयर पर तगड़ी कमाई के लिए तैयार प्रभास की फिल्म। और केपटाउन में डरावना है टीम इंडिया का टेस्ट रिकॉर्ड, क्या सीरीज 1-1 से बराबर कर पाएगी रोहित की सेना? पीएम नरेंद्र मोदी आज यानी 30 दिसंबर को अयोध्या पहुंचेंगे। यहां पीएम मोदी आज ट्रेनों को हरी झंडी दिखाएँगे। साथ ही पीएम मोदी अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन और महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट का भी उद्घाटन करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यानी 30 जनवरी को अयोध्या पहुंचेंगे। यहां पहुंचकर पीएम मोदी अयोध्या वासियों को कई सौगात देंगे। पीएम मोदी अयोध्या में वंदे भारत और अमृत भारत एक्सप्रेस ट्रेन की सौगात देंगे। साथ ही पीएम मोदी अयोध्या में रेलवे स्टेशन और महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट का भी उद्घाटन करेंगे। पीएम मोदी एयरपोर्ट टर्मिनल के पास जनसभा स्थल पर अयोध्या की विभिन्न परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे और अन्य विकास योजनाएँ राष्ट्र को समर्पित करेंगे। पीएम मोदी आज यानी शनिवार को अयोध्या धाम स्टेशन का लोकार्पण करेंगे। बिहार में तेजी से बदलते राजनीतिक घटनाक्रम के बीच अब यह प्रश्न है कि महागठबंधन की सरकार के कितने दिन बचे हैं। दिल्ली में जेडीयू राष्ट्रीय कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद की बैठक के बाद आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार के बीच दूरियाँ स्पष्ट तौर पर बढ़ती हुई नजर आ रही है। जदयू सूत्रों की माने तो नीतीश जहाँ अन्य संभावनाओं की तलाश में राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश और बिहार सरकार के मंत्री संजय झा के माध्यम से बीजेपी के लगातार संपर्क में है। वहीं लालू प्रसाद यादव कांग्रेस को बिहार में आगामी लोकसभा चुनाव में ज्यादा से ज्यादा सीटें दिलवा नीतीश की बार्गेनिंग पावर को कम से कम रखना चाह रहे हैं।
आज यानी 30 दिसंबर को अयोध्या में इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन हो जाएगा। दोनों ही कार्यक्रमों में पीएम नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहने वाले हैं। 2024 लोकसभा चुनाव में पताका फहराने के लिए सभी राजनीतिक दल अपने अपने एजेंडे पर काम कर रहे हैं। इसी बीच सुप्रीम कोर्ट से आए फैसले के बाद अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा आयोजन 22 जनवरी को होने जा रहे हैं। इसको भव्य और दिव्य बनाने के लिए हर स्तर पर तैयारियां जोरों पर चल रही है। इस प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल होने के लिए ट्रस्ट की ओर से सभी लोगों को इनविटेशन भी भेजा जा रहा है। इन सब के बीच 30 दिसंबर को अयोध्या में इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन होने जा रहा है। साल 2021 का विस्फोट जिंदल हाउस के पास एपीजे अब्दुल कलाम रोड पर बंगला नंबर पाँच के पास शाम पाँच बजे के आसपास हुआ था। 26 दिसंबर का विस्फोट भी लगभग उसी समय हुआ। हालांकि यह पृथ्वीराज रोड पर हुआ, जो पिछले विस्फोट स्थल के पीछे स्थित है और इजरायली दूतावास से लगभग 250 किलोमीटर दूर है। इजरायली दूतावास से तकरीबन 250 किलोमीटर दूर नंदा हाउस के सामने 26 दिसंबर की शाम हुए संदिग्ध धमाके के तीन दिन बाद दिल्ली पुलिस ने इस मामले में एफआईआर दर्ज कर ली है। तुगलक रोड थाने में अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हुआ है। इस घटना में केंद्रीय एजेंसियां भी शामिल है। ब्लास्ट के अगले दिन एनएसजी, एनआईए और दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल की टीमें जांच के लिए मौके पर पहुंची थी और सबूत इकट्ठे किए थे। एजेंसियों ने मौके से पेड़ पौधे के पत्ते, मिट्टी के सैंपल लिए गए ताकि ये पता लग सके कि जिस धमाके की आगाज लोगों ने सुनी उसे किस विस्फोटक या डिवाइस के जरिए अंजाम दिया गया था। नए साल की शुरुआत होने में चंद दिन रह गए हैं। उससे पहले बुलियन मार्केट में तगड़ी गिरावट देखने को मिली है। विदेशी और घरेलू बाजारों में सोने और चांदी की कीमतों में नरमी है। मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज पर सोने के वायदा भाव तिरसठ हजार दो सौ पचास रुपए और चांदी का वायदा भाव चौहत्तर हजार तीन सौ रुपए के करीब कारोबार कर रहे हैं। सोने के वायदा भाव की शुरुआत आज गिरावट के साथ हुई। एमसीएक्स पर सोने का बेंचमार्क फरवरी कॉन्ट्रैक्ट आज यानी एक सौ सैंतालीस रुपए की गिरावट के साथ तिरसठ हजार दो सौ छियासी रुपए के भाव पर खुला। खबर लिखे जाने समय यह कॉन्ट्रैक्ट एक सौ छब्बीस रुपए की गिरावट के साथ तिरसठ हजार दो सौ तिरसठ रुपए के भाव पर कारोबार कर रहा था। इस समय इसने तिरसठ हजार दो सौ सत्तासी रुपए के भाव पर दिन का उच्च स्तर और तिरसठ हजार दो सौ ग्यारह रुपए के भाव पर दिन का निचला स्तर छू लिया। इस महीने सोने के वायदा भाव ने चौसठ हजार तिरसठ रुपए के भाव पर सर्वोच्चम स्तर हुआ है।
थिएटर्स में सलार का भौकाल लगातार बना हुआ है। आठ दिन में फ़िल्म ने तगड़ी कमाई की है और अब कलेक्शन में सॉलिड जंप के लिए तैयार है। न्यू ईयर वाले वीकेंड में फ़िल्म की कमाई यकीनन बढ़ने वाली है, मगर उससे पहले प्रभास की फ़िल्म ने एक नया कमाल किया है। पिछले हफ़्ते थिएटर्स में पहुँची सुपरस्टार प्रभास की फ़िल्म सलार जनता को एक्शन इंटरटेनमेंट का धमाकेदार डोज दे रही है। पहले ही दिन इस साल की सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली इंडियन फ़िल्म बन चुकी सलार अभी भी थिएटर्स में दर्शकों का दिल जीत रही है। अपने दूसरे शुक्रवार को भी प्रभास की फ़िल्म थिएटर में सॉलिड कमाई के साथ डटी रही। सलार का नेट इंडिया कलेक्शन तो तेज़ी से आगे बढ़ ही रहा है, मगर हिंदी वर्जन में फ़िल्म की कामयाबी बहुत तगड़ी है। प्रभास की फ़िल्म शाहरुख खान की फ़िल्म डंकी के एक दिन बाद रिलीज़ हुई। इतनी बड़ी फ़िल्म के पहले थिएटर्स में होने की वजह से सलार को शुरुआत में स्क्रीन मिलने में थोड़ी दिक्कत तो आई, लेकिन पहले ही दिन से प्रभास का स्टारडम हिंदी जनता को भी क्लीन बोर्ड कर रहा है। सलार का दूसरा शुक्रवार कमाई अब भी दमदार है। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दो मैचों की टेस्ट सीरीज़ का दूसरा मुकाबला केपटाउन के न्यूजीलैंड क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाएगा। भारतीय टीम इस टेस्ट मैच को जीतकर ये सीरीज़ एक एक से बराबर करना चाहेगी। रोहित की सेना को सेंचुरियन में खेले गए पहले टेस्ट मैच में मेजबान साउथ अफ्रीका की टीम ने पारी और 32 रनों से हरा दिया था। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दो मैचों की टेस्ट सीरीज़ का दूसरा मुकाबला केपटाउन के न्यूलैंड क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाएगा। भारतीय टीम इस टेस्ट मैच को जीतकर ये सीरीज़ एक एक से बराबर करना चाहेगी। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दो मैचों की टेस्ट सीरीज़ का दूसरा मुकाबला केपटाउन के न्यूलैंड क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाएगा। भारतीय टीम इस टेस्ट मैच को जीतकर ये सीरीज़ एक एक से बराबर करना चाहेगी। रोहित की सेना को सेंचुरियन में खेले गए पहले टेस्ट मैच में मेजबान साउथ अफ्रीका की टीम ने पारी और 32 रनों से हरा दिया था। इसी के साथ टीम इंडिया को पहली बार साउथ अफ्रीका की धरती पर टेस्ट सीरीज़ जीतने का सपना टूट गया था।